नमस्ते छात्रों, good evening. YouTube channel India old age में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में शुंग राजवंश की उत्पत्ति एवं इतिहास का वर्णन और उसके साहित्यिक स्रोतों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, होता क्या है कि एक सौ चौरासी ईसा पूर्व में अंतिम मौर्य सम्राट बृहद्रथ की मृत्यु हो जाती है और जो बृहद्रथ है उसका सेनापति था पुष्यमित्र शुंग, वही बृहद्रथ की हत्या कर देता है। और क्या होता है कि बृहद्रथ के साथ ही मौर्य साम्राज्य का अंत हो जाता है, पतन हो जाता है और आता है आपका शुंग राजवंश, जिसकी स्थापना कौन करता है? बृहद्रथ करता है। इसके, इस राजवंश की अर्थात शुंग राजवंश की उत्पत्ति कैसे हुई, इसका इतिहास क्या है, कौन कौन से साहित्यिक स्रोत हैं जिनसे हम इसके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं, उन सभी के बारे में हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। आप लोगों से हमारी रिक्वेस्ट है कि आप हमारे YouTube channel India old days को सब्सक्राइब करें ताकि आपको इतिहास से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त हो और ये जानकारी परीक्षा उपयोगी है ताकि आप समय ना लगाएं और हमारे YouTube channel India old days को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं। धन्यवाद। तो पढ़ते हैं हम शुंग राजवंश। शुंग राजवंश की उत्पत्ति एवं इतिहास का वर्णन। शुंगों की उत्पत्ति के बारे में विद्वानों के अलग अलग मत हैं। शुंग वंश के राजा अपने नाम के अंत में मित्र शब्द का प्रयोग करते थे, अतः कुछ विद्वान शुंगों को मित्र अर्थात सूर्य का उपासक भी मानते हैं। शुंगों की उत्पत्ति से संबंधित महत्वपूर्ण मत देखिएगा, ये कई बार पूछ लेते हैं एग्जाम में, इसलिए हमने यहाँ पे इसको, इस टॉपिक को लिया है। पंडित हरप्रसाद शास्त्री ने ये मत प्रतिपादित किया है कि शुंग पारसिक थे तथा सूर्य के उपासक थे। बाणभट्ट के हर चरित्र में शुंगों को अनार्य कहा गया है। इस आधार पर कुछ विद्वानों ने शुंगों को निम्न जाति का बताया है, लेकिन यह मत मान्य नहीं है क्योंकि बाणभट्ट ने शुंगों को अनार्य पुष्यमित्र के कार्य के आधार पर कहा है। तो पुष्यमित्र ने जो कार्य किया था उसके आधार पर बाणभट्ट ने शुंगों को अनार्य कहा। वह कौन सा काम था? बृहद्रथ की धोखे से हत्या करना। इसलिए बाणभट्ट बोलता है कि जो शुंग हैं वो अनार्य हैं। ठीक है। दिव्यावदान शुंगों को मौर्यों से संबंधित मानता है। पुराण पुष्यमित्र को शुंग कहते हैं। शुंग वंश को पाणिनि ने भारद्वाज गोत्र का कहा है। मालविकाग्निमित्रम में पुष्यमित्र के पुत्र अग्निमित्र को बम्बिक कुल का बताया है। तारानाथ ने भी पुष्यमित्र को ब्राह्मण बताया है। हरिवंश में पुष्यमित्र को काश्यप गोत्रीय द्विज बताया है। तो ये विभिन्न मत हैं जो अलग-अलग अपना मत देते हैं, अलग-अलग विद्वान हैं, अलग-अलग अपना मत देते हैं कि शुंग वास्तव में कौन थे।
तो इस प्रकार से हम निष्कर्षतः है कह सकते हैं कि शुंग प्रारंभ में मौर्यों के पुरोहित रहे होंगे, ठीक है ना। इन सभी मतों के आधार पर यह कहा जा सकता है कि शुंग है वो मौर्यों के पुरोहित रहे होंगे। शुंग वंश का शासक वर्ग कौन कौन सा था देखिएगा, पुष्यमित्र शुंग, अग्निमित्र, अग्निमित्र ने राजा की उपाधि धारण की थी, सुज्येष्ठ, वसुमित्र, वसुमित्र के नेतृत्व में शुंग सेना ने यवनों को पराजित किया था। यह पुष्यमित्र के समय में शुंग राजवंश की उत्तरी पश्चिमी सीमा प्रांत का राज्यपाल था। कौन है? वसुमित्र। आंध्रक, पुलिंदक, घोष, वज्रमित्र, ठीक है। अगला शासक आता है भागवत या भागभद्र। शुंग शासक भागवत के शासनकाल के चौदहवें वर्ष तक्षशिला के यवन नरेश शासक एंटियालकिड्स का राजदूत हेलियोडोरस विदिशा में स्थित भागवत के दरबार में आया था। हेलियोडोरस ने विदिशा बेसनगर जो मध्य प्रदेश में है में भागवत धर्म के सम्मान में गरुड़ ध्वज स्थापित करवाया था, अर्थात कृष्ण व विष्णु की पूजा करवाई थी। देवभूति, यह शुंग वंश का अंतिम शासक था। देवभूति के अधिकारी वसुदेव ने देवभूति की हत्या करके कण्व वंश की स्थापना की थी, ठीक है। हम कण्व वंश के बारे में आगे पढ़ेंगे जिसकी स्थापना वसुदेव करता है। शुंगकालीन साहित्यिक स्रोत, अब देखिएगा जो शुंगकालीन साहित्यिक स्रोत हैं वो कौन कौन से हैं। जिस महत्वाकांक्षी व्यक्ति ने एक सौ चौरासी ईसा पूर्व में अंतिम मौर्य शासक बृहद्रथ की हत्या की, वह इतिहास में पुष्यमित्र के नाम से विख्यात हुआ। बृहद्रथ ने जिस राजवंश की स्थापना की वह शुंग नाम से जाना जाता है, ठीक है। शुंग काल के इतिहास को जानने के साधन कौन कौन से हैं? शुंगों का इतिहास जानने के लिए साहित्यिक एवं पुरातात्विक दोनों ही साधन महत्वपूर्ण हैं। और इस वीडियो में हम साहित्यिक स्रोतों के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहला साहित्य क्या है, साहित्यिक स्रोत क्या है? पुराण, हर्षचरित, पतंजलि का महाभाष्य, ठीक है, देखिएगा इनके बारे में डिटेल। पुराण, पुराणों में मत्स्य, वायु तथा ब्रह्मांड विशेष रूप से महत्वपूर्ण है। पुराणों से पता चलता है कि पुष्यमित्र शुंग वंश का संस्थापक था। पुष्यमित्र वह शुंग वंश का संस्थापक था, ऐसा कौन कहते हैं? पुराण कहते हैं। हर्षचरित, हर्षचरित की रचना महाकवि बाणभट्ट ने की थी। इससे पता चलता है कि पुष्यमित्र ने अंतिम मौर्य शासक बृहद्रथ की हत्या कर सिंहासन पर अधिकार कर लिया था, ठीक है। हर्ष चरित उसे अनार्य तथा निम्न उत्पत्ति का बताता है, ठीक है। पतंजलि का महाभाष्य, पतंजलि पुष्यमित्र शुंग के पुरोहित थे। उनके महाभाष्य में यवन आक्रमण की चर्चा हुई है। इस चर्चा में बताया गया है कि यवनों ने साकेत तथा माध्यमिका को रौंद डाला था। गार्गी संहिता जो मौर्योत्तर काल का है, महाभाष्य भी मौर्योत्तर काल का है और मालविकाग्निमित्रम गुप्त काल का है। इन तीनों ग्रंथों से पता चलता है कि पुष्यमित्र शुंग के समय में यवन आक्रमण हुआ था। गार्गी संहिता एक ज्योतिष ग्रंथ है।
इसके युग पुराण खंड में यवन आक्रमण का उल्लेख मिलता है, जहां बताया गया है कि यवन आक्रांता साकेत, पंचाल, मथुरा को जीतने, जीतते हुए कुसुमध्वज अर्थात पाटलिपुत्र के निकट तक जा पहुंचे। मालविकाग्निमित्रम। मालविकाग्निमित्रम नामक नाटक की रचना महाकवि कालिदास ने की थी। इससे शुंगकालीन राजनैतिक गतिविधियों का ज्ञान प्राप्त होता है। पता चलता है कि पुष्यमित्र का पुत्र अग्निमित्र विदिशा का राज्यपाल था तथा उसने विदर्भ को जीतकर अपने राज्य में मिला लिया था। कालिदास यवन आक्रमण का भी उल्लेख करता है, जिसके अनुसार अग्निमित्र के पुत्र वसुमित्र ने सिंधु सरिता के दाहिने किनारे पर यवनों को पराजित किया था। अगला आता थेरावली। थेरावली की रचना जैन लेखक मेरुतुंग ने की थी। इस ग्रंथ में उज्जैनी के शासकों की वंशावली दी गई है। यहाँ पुष्यमित्र का भी उल्लेख मिलता है तथा बताया गया है कि उसने तीस वर्षों तक राज्य किया। मेरुतुंग का समय चौदहवीं शताब्दी का है। हरिवंश। हरिवंश में पुष्यमित्र की ओर परोक्ष रूप से संकेत किया गया है। हरिवंश में पुष्यमित्र को औद्विज अर्थात अचानक उठने वाला कहा गया है। पुष्यमित्र ने कलयुग में चिरकाल से परित्यक्त अश्वमेध यज्ञ का अनुष्ठान किया था। इसमें इस व्यक्ति को सेनानी तथा काश्य गोत्रीय, काश्यपगोत्रीय ब्राह्मण कहा गया है। के पी जायसवाल इसकी पहचान पुष्य पुष्यमित्र से ही करते हैं। अयोध्या का लेख, यह पुष्यमित्र के अयोध्या के राज्यपाल धनदेव का है। तो अयोध्या का लेख कई बार पूछ लेते हैं। यह जो पुष्यमित्र था उसके समय में अयोध्या का राज्यपाल था धनदेव नामक व्यक्ति, उसका है। इससे पता चलता है कि पुष्यमित्र ने दो अश्वमेध यज्ञ किए थे। अगला आता है दिव्यावदान। यह एक बौद्ध ग्रंथ है। इसमें पुष्यमित्र को मौर्य वंश का अंतिम शासक बताया गया है तथा उसका चित्रण बौद्ध धर्म के संहारक के रूप में हुआ है। बेसनगर का लेख, यह यवन राजदूत हेलियोडोरस का है तथा गरुड़ स्तंभ के ऊपर खुदा हुआ है। इससे मध्य भारत के भागवत धर्म की लोकप्रियता का पता चलता है। भरहुत का लेख, यह भरहुत स्तूप की एक वेष्टनी पर खुदा हुआ है। इससे पता चलता है कि यह स्तूप शुंगकालीन रचना है। ठीक है। इन सभी लेखों के अलावा सांची, बेसनगर, बोधगया आदि से प्राप्त स्तूप एवं स्मारक शुंगकालीन कला एवं स्थापत्य की उत्कृष्टता के बारे में बताते हैं। शुंगकाल की कुछ मुद्राएं कौशांबी, अयोध्या, अहिच्छत्र तथा मथुरा से प्राप्त होती हैं। ये सभी स्रोत शुंगकालीन इतिहास एवं संस्कृति पर भी प्रकाश डालते हैं। तो देखिए, इस वीडियो में हमने परीक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त की और हमारे वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।